हेलो एवरीवन, आज इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको स्टेप बाय स्टेप केक की परफेक्ट तरीके से icing करना सिखाऊँगी और साथ ही कैसे केक की Sharp Edge लाई जाती है वो मेथड भी बताऊँगी। लेकिन अगर किसी वजह से आपकी केक की icing ठीक से नहीं भी हो पाती है तब आप ऐसा क्या कर सकते हैं कि आपका केक जो है वो परफेक्ट फिनिशिंग के साथ ब्यूटीफुल दिखे। और आज इस वीडियो में फ्रेंड्स केक की icing से रिलेटेड मैंने बहुत सारी नई लेटेस्ट tips और ट्रिक्स भी शेयर की है जो आप सभी के लिए बहुत ही यूज़फुल होंगी। तो फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं। तो जब भी आपको केक की परफेक्ट तरीके से icing करनी हो, चाहे वो आधा केजी का केक हो या वन केजी का केक हो, आपको उसे हल्के गर्म में ही केक टिन से डीमोल्ड करना होगा। और जब वो हल्का गर्म हो तभी आपको उसकी परफेक्ट तरीके से पहले तो टॉप लेयर को रिमूव करना है और उसके बाद केक के साइज़ को देखते हुए आप चाहें तो दो लेयर या फिर तीन लेयर भी कट कर सकते हैं, लेकिन ये भी आपको एकदम परफेक्ट तरीके से कट करनी होगी। इसके लिए आप चाहें तो थ्रेड या फिर बड़ा वाला नाइफ भी यूज़ कर सकते हैं। और जब आपका केक अच्छे से ठंडा हो जाए तब आपको उसे असेंबल करना है, उसकी icing करनी है। icing करने के लिए आप सबसे पहले बोर्ड के ऊपर केक की कोई भी मिडिल वाली या ऊपर वाली लेयर रख सकते हैं। उसको अच्छे से मॉइस्ट करना है, फिर उसके ऊपर क्रीम लगा करके आप जो चाहें फ्रूट क्रश हो या फिर चॉकलेट गनाश हो वो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन केक की टॉप लेयर में आपको केक की बेस लेयर को ही प्लेस करना है। आप वीडियो में भी देख सकते हैं जो मेरे केक की बेस लेयर थी उसको मैंने टॉप में प्लेस किया है। इससे दो बेनिफिट्स हमें मिलेंगे। एक तो ऊपर की तरफ से केक में ज़्यादा क्रम्स नहीं निकलेंगे, जिससे कि हमारी icing अच्छे से होगी, और दूसरा ये लेयर एकदम प्लेन होती है तो हमें ऊपर की तरफ एकदम प्लेन सरफेस मिलेगा। और लेयर्स लगाने के बाद आपको केक को हल्के हाथों से सेट करना होगा ताकि ये एकदम सीधा रहे। जब आपकी सारी लेयर्स सेट हो जाएंगी फिर हम इसकी crumb coating करके इसकी icing करेंगे। crumb coating में हम थोड़ी-थोड़ी क्रीम लेकर के पहले तो केक के साइड में लगाएंगे इस तरीके से। यहाँ पर पहले तो मैंने जो केक के साइड में क्रीम निकली हुई थी उसी को स्मज किया है और फिर थोड़ी सी क्रीम लेकर के हम इसकी साइड में crumb coating करेंगे। फ्रेंड्स, crumb coating का मतलब होता है केक के छोटे-मोटे जो कण होते हैं, क्रम्स होते हैं, उनको क्रीम के साथ हम केक के अंदर ही हाइड कर दें, जिससे कि जब हम इसकी फाइनल फिनिशिंग दें तो वो बहुत ही अच्छी आए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं थोड़ी-थोड़ी क्रीम ले करके केक के चारों तरफ के गैप्स को फिल कर रही हूँ। इस काम को करने के लिए आप अपने टर्न टेबल को रोटेट करते रहिएगा और उसकी अपोजिट डायरेक्शन में इस तरीके से स्पैचुला को केक से टच करके आप उसे फिनिश देते रहिएगा। यहाँ पर एक बार क्रीम लगाने के बाद मैंने थोड़ी सी क्रीम और ली है और फिर से मैं crumb coating ही कर रही हूँ।
तो लगभग एक से दो बार मैंने अच्छे से cake की crumb कोटिंग कर ली है, सभी गैप्स को फिल कर दिया है और जो साइड में छोटे मोटे cake के क्रम्स गिरे थे बोर्ड पर, उन्हें भी मैंने क्लीन कर दिया है। crumb coating के दौरान जो स्पेचुला में फ्रेंड्स क्रीम निकलती है, उसे आपको सेपरेट बाउल में ही रखना है और फिर बाद में उसी क्रीम से आप इसकी टॉप लेयर की भी crumb कोटिंग कर सकते हैं, क्योंकि इस क्रीम के अंदर फ्रेंड्स छोटे मोटे cake के कण होते हैं। अगर आप उसे अपने मेन icing बाउल के अंदर मिक्स कर देंगे तो आपकी सारी क्रीम के अंदर वो क्रम्स आ जाएँगे और जिससे कि फाइनल फिनिशिंग में आपको दिक्कत आएगी। और जब आप cake के अच्छे से crumb कोटिंग कर लें, तब आप उसे पाँच से दस मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख दीजिएगा। और तब तक आप अपने cake की वाइट कलर की क्रीम हो या कलर्ड क्रीम हो या फिर चॉकलेट क्रीम हो रेडी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं चॉकलेट cake बना रही हूँ तो मैंने गनाश डाल करके क्रीम को रेडी किया है, उसे piping bag में फिल किया है और इस तरीके से हम इवनली इसके ऊपर क्रीम लगा देंगे। अगर आप बिगिनर हैं फ्रेंड्स, तब तो आप इसी मेथड को यूज़ कीजिएगा, इससे गलती का कोई चांस नहीं रहता है और क्रीम भी बहुत अच्छे से लगती है। और जब आपकी अच्छे से क्रीम लग जाए, फिर आपको एकदम साफ सा स्केल या फिर स्पेचुला लेना है और टर्न टेबल को जिस डायरेक्शन में आप रोटेट कर रहे हो, स्पेचुला को आपको उसकी अपोजिट डायरेक्शन में घुमाना है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने एक बार जहाँ से स्टार्ट किया वहाँ तक ला करके स्पेचुला को फिनिश किया है। और फिर जिस डायरेक्शन में हम पहले साइड में स्पेचुला ले जा रहे थे, ऊपर की तरफ उसकी उल्टी डायरेक्शन में हमको स्पेचुला घुमाना है। आप देख सकते हैं मैं टर्न टेबल को अब बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में घुमा रही हूँ। आपने देखा होगा फ्रेंड्स, कई बार स्पेचुला में क्रीम उखड़ती हुई वापस आ जाती है। वो इसलिए होती है क्योंकि हम गलत डायरेक्शन में स्पेचुला को घुमाते हैं। तो जब भी आप साइड की क्रीम लगाएं स्पेचुला से, उसकी अपोजिट डायरेक्शन में ही आपको ऊपर की क्रीम को स्प्रेड करना है। तो सबसे पहले तो आपको cake की ऊपर की तरफ की परफेक्ट फिनिशिंग देनी होगी। एक्स्ट्रा क्रीम आप रिमूव कर सकते हैं और फिर हम साइड की एजेस को smooth करेंगे। उसके लिए आप चाहें तो कोई एटीएम कार्ड, कोई प्लास्टिक शीट का पीस, कोई ताश का पत्ता या फिर आपके पास कोई स्क्रैपर हो तो आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसकी एजेस जो हो वो एकदम smooth होनी चाहिए। और फिर इस तरीके से टर्न टेबल को रोटेट करते हुए आपको साइड की परफेक्ट फिनिशिंग देनी होगी। एक्स्ट्रा क्रीम आप बीच-बीच में रिमूव करते रहिएगा। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक OHP sheet का पीस लिया है और टर्न टेबल की मदद से मैं साइड की अच्छे से फिनिशिंग दे रही हूँ। कहीं आपको लगता है क्रीम कम दिख रही है तो आप वहाँ पर क्रीम को प्लेस कर सकते हैं। तो जब साइड की फिनिशिंग आपकी अच्छे से हो जाए, ऊपर की भी हो जाए, फिर आपको एकदम साफ सा स्पेचुला लेना है और बाहर से अंदर की तरफ लाते हुए एक्स्ट्रा क्रीम को रिमूव करना है। और ऐसा करते हुए आपको हर बार अपने स्पेचुला को या तो कपड़े से या फिर टिश्यू पेपर से क्लीन करना होगा। ऐसा करने से आपकी ऊपर की सरफेस की एकदम परफेक्ट फिनिशिंग आएगी।
और आपको हमेशा cake की ऊपर की तरफ की icing को ठीक करते हुए ही फिनिशिंग को एंड करना होगा। उसके बाद अगर आप साइड में फिर से स्क्रैपर घुमाएंगे, फिर आपको दोबारा से ऊपर की तरफ की फिनिशिंग देनी होगी। तो अगर ये सारे स्टेप्स आप फॉलो करेंगे तो आपकी cake की icing बहुत ही परफेक्ट तरीके से होगी। लेकिन अगर किसी वजह से आप icing ठीक से नहीं भी कर पाते हैं, तब आप इस तरीके का कोई भी जिगजैग स्क्रैपर ले सकते हैं। आपके पास ये स्क्रैपर ना हो तो आप किसी भी विजिटिंग कार्ड को जिगजैग कट करके उसे भी रेडी कर सकते हैं। और फिर पहले तो आपको साइड में इस तरीके से रख करके टर्न टेबल को रोटेट करते हुए साइड में जिगजैग पैटर्न बनाना होगा और फिर उसी तरीके से स्क्रैपर को ही यूज़ करके आपको बाहर से अंदर की तरफ स्ट्रोक्स लगाने होंगे, जिससे कि ऊपर की तरफ भी एक जिगजैग वाला टेक्सचर आ जाएगा। और इस तरीके से आप अपने cake के चारों तरफ एक खूबसूरत सा पैटर्न बना सकते हैं। तो जब भी आपकी cake की icing ठीक से नहीं हो पाए, आपके पास टाइम कम हो, तब आप मेरा ये वाला फार्मूला यूज़ करके अपनी जो भी अनफिनिशिंग वाले पॉइंट है उनको फिनिश दे करके अपनी सारी गलतियों को हाइड कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, इसका ये मतलब नहीं है कि आप icing करना छोड़ दें, आपको प्रैक्टिस करते रहना है, क्योंकि जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे आपकी icing अच्छे से नहीं हो पाएगी। तो जब भी आपको cake बनाने का मौका मिले, आपके पास टाइम हो, आप उसकी perfect icing करने की कोशिश करते रहिएगा। और अगर आपसे icing नहीं भी हो पाती है तब आप ये वाला फार्मूला यूज़ कर सकते हैं। तो ये था फ्रेंड्स आज का मेरा स्पेशल वीडियो मेरे उन स्पेशल व्यूअर्स के लिए जिनको cake की icing करने में दिक्कत आ रही थी। यहाँ पर आपको एक बात मैं और बताना चाहूँगी, आपकी cake की icing तभी ठीक से होगी जब आपकी क्रीम एक तो परफेक्ट तरीके से विप होगी और आपकी cake की लेयर्स भी एकदम इवनली कट होंगी। तो I hope friends ये वीडियो आप सभी के लिए यूज़फुल रहा होगा। तो फटाफट से इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नई नई इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ और वीडियो को देखते रहिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, keep trying and keep baking.